दोस्तों नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का Eminent Institute के YouTube चैनल में एक अभी ख़वर निकल के आई है कि PM मोदी को भूटान का सर्वोच नागिरिक सम्मान से भूटान सरकार सम्मानित कर रही है तो परिख्षा के दृष्ट से उपयोगी हो सकता है ये टॉपिक तो केवल हम उन तथ्यों पर चर्चा करेंगे जो परिख्षा से संबंदिक उपयोगी हो शकते हैं तो आईए देखते हैं कि क्या विशेश तठ्थे हैं इसमें तो भूटान ने भारती पृधान मंतरी नरेंद्र मोदी को नगदक पेल जी खोरलो आडर आफ दर ड्रंक ग्याउपो उरुष्कार से सम्मानित किया गया है यह भूटान संबराज द्वारा दिया जाने वाला सर्वोचिनागिरिक सम्मान है स्री नरेंद्र मोदी इस प्रतिष्टित पृष्कार को प्राप्त करने वाले पहले भी देशी व्यक्ति हैं यह इंपोर्टेंट है आप इसको याद रख ले पृष्कार के घोषना करते हुए भूटान के राजा जिगमे खेसर नमग्याव वांग्चुप नेपियम मोदी के बर्षों से दिये गए समर्थन पर प्रकाश डाला भूटान ने भारत के सहियों के सराहना करते हुए स्री मोदी को एक महान और आध्यात्मिक इनसान बताया है गौर तलब है कि भूटान ही पहला देश था जिसे भारत सरकार की ओर्षे कोरोना वाइरिस के टीके का तौफा मिला था भारत ने COVID-19 महामारी की रोक्थाम की यूजना में भूटान को विशेष रूप से सामिल किया है अभी कुस्त में पूर्वी भारत ने भूटान में इलेक्ट्रोनिक रूप से रूपे काड़ के दूसरे चरणखा सुभारम किया है गौर्टलब है कि स्री नरेंद्र मोदी को इससे पहले भी कई देश अपने सर्वोच नागिरिक पुरुषकारों से सम्मानित कर चुके हैं आप सभी जानते हैं कि आज के दिन माने 17 दिसंबर को ही भूटान का नेसनल डेवी सेलिब्रेट किया जाता है मनाया जाता है उसी दिन इस पुरुषकार की घोषना हुई जो हमारे प्रधान मंत्री हैं उन्होंने ट्विट के माध्यम से धन्यवाद भी ग्यापित किया है तो अब पुरुषकार के बारे में देखते हैं तो यह पुरुषकार 2008 में स्थापित किया गया था भुटान के लोगों और देश की शेवा के लिए अपना जीवन समर्पित करने वालों को इस पुरुषकार से सम्मानित किया जाता है इस पुरुषकार के पिछले प्राप्त करताओं में सामिल है तो यह ब्यक्ति रहे हैं जिनको पिछले बर्ष यह पुरुषकार प्राप्त हुए थे तो यह कुछ महत्पूर तथे रहे हैं आपको यह तथे कैसे लगे फीटबैक अवश्य दे कमेंट अवश्य करें अगर आप नोट्स पनाना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्चन में जाके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जोइन कर सकते हैं और ऐसे ही लेटिस्ट अपडेट के लिए आप मारे फेस्बूक पीज को जोइन कर सकते हैं तब इतना ही दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद